हेलो एवरीवन, मैं प्रियंका चौधरी आप सभी का अपने प्यारे यूट्यूब चैनल Hindi Cafe में हार्दिक अभिनंदन करती हूँ। आज के इस वीडियो मॉड्यूल में हम पढ़ने वाले हैं यशपाल जी का जीवन परिचय, जो कि आपके बोर्ड एग्जाम की दृष्टि से अत्यंत ही महत्वपूर्ण है। तो डियर स्टूडेंट्स, इस वीडियो को लास्ट तक बड़े ध्यान से देखिएगा, क्योंकि इस एक ही वीडियो में हम पढ़ने वाले हैं यशपाल जी का जीवन परिचय, उनकी प्रमुख रचनाएं, साहित्यिक विशेषताएं और भाषा शैली। तो डियर स्टूडेंट्स, यदि अभी तक आपने इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को दबाना ना भूलें, ताकि न्यू वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। जीवन परिचय। हिंदी के यशस्वी कथाकार और निबंधकार यशपाल का जन्म 3 दिसंबर 1903 ईस्वी में पंजाब के फिरोजपुर छावनी में हुआ था। इनके पिता का नाम हीरालाल तथा इनकी माता का नाम प्रेम देवी था। सन 1921 में फिरोजपुर जिले से मैट्रिक परीक्षा में प्रथम आकर उन्होंने अपनी कुशाग्र प्रतिभा का परिचय दिया। सन 1921 में ही इन्होंने स्वदेशी आंदोलन में सहपाठी अर्थात साथ पढ़ने वाले लाजपत राय के साथ जमकर भाग लिया। साथ ही पंजाब के राष्ट्रीय नेता लाला लाजपत राय द्वारा स्थापित लाहौर के नेशनल कॉलेज में दाखिला ले लिया। यहाँ से प्रसिद्ध क्रांतिकारी भगत सिंह, सुखदेव तथा राजगुरु के संपर्क में आए। कॉलेज के विद्यार्थी जीवन में ही ये क्रांतिकारी बन गए। भगत सिंह द्वारा सार्जेंट सांडर्स, सार्जेंट सांडर्स पता है बेटा कौन था? ब्रिटिश पुलिस का अफसर था। उस सार्जेंट सांडर्स को गोली मारना, दिल्ली असेंबली पर बम फेंकना तथा लाहौर में बम फैक्ट्री पकड़े जाना आदि इन सभी षड्यंत्रों में उनका भी हाथ था। किनका? यशपाल जी का। 23 जनवरी 1932 को अंग्रेजों से लड़ते हुए गिरफ्तार हो गए। इन्हें 14 वर्ष की सख्त सजा हुई। जेल में ही इन्होंने विश्व की अनेक भाषाओं जैसे फ्रेंच, इटालियन, बांग्ला आदि का अध्ययन किया और सन 1936 में जेल में ही सन 1936 में जेल में ही इनका विवाह प्रकाशवती कपूर से हुआ। क्यों? क्योंकि वो भी क्या थी बेटा? क्रांतिकारी थी, ठीक है ना। सन 1938 ईस्वी में उत्तर प्रदेश में जब कांग्रेस मंत्रिमंडल बना तो अन्य राजनीतिक बंदियों के साथ इनको भी मुक्त कर दिया गया। क्लियर? अब बात आती है बेटा इनके प्रमुख पुरस्कारों की। देखिए, इनकी साहित्य सेवा तथा प्रतिभा से प्रभावित होकर रीवा सरकार ने देव पुरस्कार, सोवियत लैंड सूचना विभाग ने सोवियत लैंड नेहरू पुरस्कार, हिंदी साहित्य सम्मेलन प्रयाग ने मंगला प्रसाद पारितोषिक तथा भारत सरकार ने पद्म भूषण की उपाधि प्रदान कर इनको सम्मानित किया है।
मृत्यु। हिंदी के अतिशय शक्तिशाली तथा प्राणवान कलाकार यशपाल जी का 26 दिसंबर 1976 ईस्वी में निधन हो गया। कब हुआ बेटा? 26 दिसंबर 1976 ईस्वी को। क्लियर? प्रमुख रचनाएं। समर्थ लेखक यशपाल ने अनेक रचनाओं का निर्माण किया, उनमें से प्रमुख निम्न है। सबसे पहले इनके कहानी संग्रह तर्क का तूफान, धर्मयुद्ध, ज्ञानदास, फूलों का कुर्ता, पिंजरे की उड़ान आदि। उपन्यास दादा कामरेड, देशद्रोही, मनुष्य के रूप, झूठा सच, बारह घंटे आदि। निबंध संग्रह चक्कर, क्लब, न्याय का संघर्ष, बात बात में, पत्र पत्रिका के दर्जनों लेख। यात्रा संस्मरण है राह बीती, लोहे की दीवारों के दोनों ओर आदि। ये थी बेटा इनकी प्रमुख रचनाएं। साहित्यिक विशेषताएं। यशपाल ने अपने कथा साहित्य में सामाजिक यथार्थ का चित्रण किया है। इन्होंने मिथ्या अर्थात झूठ, नैतिक आदर्शों पर तीव्र कटाक्ष किया है। इनकी कहानियों में सामाजिक स्वतंत्रता, आर्थिक विषमता की प्रधानता है। व्यक्ति स्वातंत्र्य से इनका लगाव रहा है। इन्होंने धर्म की रूढ़िवादिता, अंधविश्वास, सामाजिक कुरीतियों का सतत विरोध किया है, परंतु समाज के नीचे दर्जे के लोग व मध्यम वर्गीय लोगों के प्रति इनकी पूर्ण सहानुभूति रही है। इसलिए इनका समग्र लेखन आम इंसान से जुड़ा हुआ है। धार्मिक ढोंग और समाज की झूठी नैतिकताओं पर करारी चोट इनके माध्यम से मिलती है। क्लियर? भाषा शैली। भाषा को अभिव्यक्ति का साधन मानने वाले यशपाल जी का भाषा के बारे में बड़ा ही उदार दृष्टिकोण रहा है। इन्होंने उर्दू, अंग्रेजी आदि भाषाओं के शब्दों से कभी परहेज नहीं किया, अर्थात इन्होंने अपनी रचनाओं में उर्दू, अंग्रेजी आदि शब्दों का भी प्रयोग किया है, तत्सम तद्भव शब्दों का भी प्रयोग किया है। इनकी भाषा स्थान, काल, चरित्र की प्रकृति के अनुसार गठित हुई है। इन्होंने भाषा का सरल, सहज, स्वाभाविक रूप में प्रयोग किया है। पात्र अनुकूल भाषा की उद्देश्य निष्ठता सर्वव्याप्त है। इसके अतिरिक्त इन्होंने वर्णनात्मक शैली के साथ-साथ संवादात्मक शैली का भी सफल प्रयोग किया है। क्लियर? तो डियर स्टूडेंट्स, यदि आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक और शेयर करना ना भूलें। Thank you.